सोलन जिला के कुनिहार शेत्र का दौरा डियसपी रमे शर्मा ने किया। इस दौरान उन्होंने इस शेत्र में स्थान्य पुलिस दौरा लगाये गए नाकों की जांचकी। साथ ही नाकों पर आने वाले वहां चालकों को परदेश सरकारव जिला प्रशासन द्वारा जारी आदेशों के बारे में अबगत कराया उन्होंने लोगों को जानकारी दी कि जिला भर में मस्क पहनना अनिवार रहे ऐसा ना करने वालों के खिलाफ पुलिस कारवाई कर सकती है और इसमें 500 रुपे से लेकर 5000 रुपे की जुर्माने तक का प्रावधान है इसके अलावा शर्मा ने कुनिहार शेत्र में पुलिस थाने के भवन के निर्मान के लिए जमीन की तलाश भी की और कुछ चहनित जगाओं का निरिक्षण भी किया आपको बताने की कुनिहार शेत्र में वर्तमान में थाना किराय के भवन में चल रहा है और पुलिस भीभागी यहाँ पर स्वेम थाने के भवन का निर्मान करने की इच्छुक है इसके लिए यहाँ पर जमीन की तलाश की जा रही है कुनिहार में निरिक्षण को लेकर डीएसपी रमेश शर्मानी जानकारी दी की कुनिहार में जैसा आपको विदित है कि हमारा जो पुलिस स्टेशन है वो अभी एक किराय के भवन में चल रहा है इसके लिए हमने एक तो जगे यहाँ पर भूमी का निरिक्षण भी किया जहां पर संबभ हो सके कि पुलिस स्टेशन का निर्मान किया जाए तो इसमें हमारी प्रात्विक्ता यही रहेगी कि हमें कोई ऐसी जगे मिले जो कि सड़क के नजदीक हो क्योंकि जैसा आपको मलूम है कि पुलिस स्टेशन के लिए एक ऐसी जगे चाहिए जहां पर वहां आसानी से आ सके क्योंकि रोड एक्सिडेंट्स होते हैं कुछ केसे में हम बड़ी बड़ी गाड़ियां वगरा इंपाउंट करते हैं ताकि उनको खड़ा करने के लिए भी हमें जगे मिल सके हमारा प्रयास यह है कि इस तरह की हम कोई जगे का चैन करें और उसको अपने पुलिस अधिक्षक के माधियम से हम जो है उपाईप मोधिय से मामला उठाकर फिर भूमी जो है पुलिस विभा को स्थाने करवाने का प्रयास करें साथ ही वहनों में ज्यादा लोग ना जाए इस प्रकार से उपाईप मोध्य ने आदेश जारी किये कि जो दो पईया वहन है उसके केवल एक व्यक्ति जाएगा और जो चार पईया वहन है उसम साबुन से हाथ दोएं सैनेटाइजर का प्रयोग करें और बच्चों और बुजुर्गों को या कोई जो बिमार लोग हैं जिनकी जो रोग प्रतिरोधक शमता इमनिटी जो है वो कमजोर हैं वो कम से कम बाहर निकले भीडबार वाली जगह में जाने से बचे